नमस्कार, स्वागत है आप सभी किसान भाइयों का आपके अपने YouTube platform राजस्थान मौसम में। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में, जिसमें बताएंगे कैसा रहेगा आगामी 24 घंटों के दौरान राजस्थान के क्षेत्र में मौसम, किन जिलों में मावठ की बारिश होने की संभावना रहेगी। इसके साथ ही बताएंगे आपके जिले के बारे में भी सही और सटीक जानकारी। तो आप सभी किसान भाइयों से विनती रहेगी video को अंत तक का जरूर देखिएगा। किसान भाइयों, आगामी 24 घंटों के दौरान राजस्थान के कुछ भागों में है खंड बारिश की संभावना रहेगी। यानी जो नया पश्चिमी विक्षोभ आया है इसका असर राजस्थान के भागों में भी देखने को मिलने वाला है। विशेष तौर पे उत्तरी राजस्थान के जो बीकानेर संभाग के गंगानगर, बीकानेर, कुछ हनुमानगढ़ के भाग रहेंगे, यहाँ पे आगामी 24 घंटों के दौरान खंड बारिश की संभावना रहेगी। किसान भैया, पश्चिमी विक्षोभ आया है, इसका असर राजस्थान के लगभग पश्चिमी जिलों के ऊपर समस्त भागों के ऊपर देखने को मिलेगा। समस्त पश्चिमी राजस्थान के ऊपर बादलों की घनी आवाजाही देखने को मिलेगी, जिसमें जैसलमेर, बाड़मेर, जालोर, जोधपुर, कुछ चूरू के भाग रहेंगे। इसके साथ ही बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, झुंझुनू, नागौर के कुछ भाग रहेंगे। यहाँ तक बादलों की घनी आवाजाही देखने को मिलेगी आगामी 24 से लेकर 36 घंटों के दौरान। लेकिन बारिश की गतिविधियां हैं सिर्फ बीकानेर संभाग में होने की प्रबल बन रही हैं, जिसमें बीकानेर, गंगानगर और हनुमानगढ़ के क्षेत्रों में खंड बारिश की संभावना रहेगी। इनके बारे में 4 दिन पहले ही मैंने अपडेट में आपको बताया था कि आगामी 28, 29 और 30 दिसंबर के आसपास में राजस्थान के जो उत्तरी भाग रहेंगे और उत्तरी पश्चिमी भाग रहेंगे, यहाँ पे खंड बारिश की संभावना रहेगी। बिल्कुल WD है, अब राजस्थान के नज़दीक में आ चुका है। बीकानेर संभाग में घने बादलों की आवाजाही आज देखने को मिलेगी। सुबह सुबह गंगानगर, कुछ बीकानेर के भाग हैं, कुछ हनुमानगढ़ के जो उत्तरी भाग है, यहाँ पे घने बादलों की आवाजाही देखने को मिल रही है। लेकिन जैसे जैसे दिन आगे बढ़ेगा वैसे वैसे बादलों की आवाजाही में और ज़्यादा बढ़ोतरी यहाँ पे देखने को मिलने वाली है और यहाँ पे आगामी 24 घंटों के दौरान खंड बारिश की संभावना रहेगी। उत्तर भारत के जो पहाड़ी राज्य हैं यहाँ पे भारी बर्फबारी हो रही है। आप देख सकते हैं जम्मू कश्मीर से लेके हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और यहाँ पे देखिए पंजाब के कुछ भागों में भी आज बारिश की गतिविधियाँ देखने को मिलेगी। कुछ हरियाणा के भाग हैं, यहाँ पे भी आज खंड बारिश की संभावना रहेगी। और साथ ही बाकी पूर्वी राजस्थान की बात करें तो जयपुर संभाग और भरतपुर संभाग के ज़्यादातर क्षेत्रों पे आज मौसम शुष्क रहने का अनुमान रहेगा, लेकिन धुंध और कोहरा का असर है यहाँ पे देखने को मिलेगा, जो कि उत्तर प्रदेश से कुछ मध्य प्रदेश से सटे हुए ये भाग है, कुछ हरियाणा से सटे हुए जो उत्तरी और उत्तरी पूर्वी राजस्थान के भाग है, यहाँ पे कोहरे की जैसी स्थिति भी देखने को मिल सकती है। बाकी कोटा संभाग के भागों पे बादलों की आवाजाही के बीच में मौसम शुष्क रहेगा। वहीं उदयपुर संभाग में भी हल्के बादलों की आवाजाही है आगामी 24 घंटों के दौरान देखने को मिलेगी, लेकिन यहाँ पे कहीं पे भी बारिश की संभावना नहीं है। कुछ जैसलमेर के भाग हो सकते हैं जो कि सीमावर्ती हैं, यहाँ पे बादलों की सघनता होने के कारण यहाँ पे भी आगामी 24 से लेकर 36 घंटों के दौरान हल्की खंड बारिश जैसी गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं, क्योंकि ये पश्चिमी विक्षोभ हैं, इनके जो ज़्यादातर बादल हैं उनका प्रभाव है अपने राजस्थान के ऊपर भी देखने को मिलेगा। ये जो बादल है ये धीरे धीरे अपने राजस्थान की तरफ आएंगे। तो आज दिन भर राजस्थान के पश्चिमी भागों के ऊपर बादलों की घनी आवाजाही देखने को मिल सकती है। तो साथियों मिलते हैं अगले अपडेट में, तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिएगा। नमस्कार, जय हिंद।